Gujarat में विधानसभा चुनाव की तैयारियां जोरों पर हैं, तो वहीं HARDIK PATEL की तथाकथित सेक्स सीडी वायरल होने से एक सियासत में भूचाल सा आ गया है। GUJARAT के ही जामनगर में HARDIK PATEL की तथाकथित सेक्स सीडी को लेकर चर्चा कर रही ZEE NEWS की टीम पर हमला कर दिया। मीडिया रिपोर्ट्स के मुताबिक बताया जा रहा है ये हमला कांग्रेस समर्थकों ने किया है। खबरों के मुताबिक जामनगर में ZEE NEWS की टीम अपने शो गेम ऑफ GUJARAT के दौरान HARDIK PATEL के तथाकथित सेक्स सीडी को लेकर चर्चा कर रही थी। HARDIK PATEL की तथाकथित सेक्स सीडी पर चर्चा से नाराज होकर कांग्रेस समर्थकों ने ZEE NEWS की टीम पर हमला कर दिया। इस दौरान कांग्रेस समर्थकों ने ZEE NEWS के एंकर अमन चोपड़ा के साथ जमकर हाथापाई की। इसके अलावा ZEE NEWS के रिपोर्टर विशाल पांडे पर भी हमला किया गया। कहा जा रहा है कि ZEE NEWS से मारपीट करने वालों में कांग्रेस की महिला कार्यकर्ता भी शामिल थी। इस मामले पर कांग्रेस के वरिष्ठ नेता रेणुका चौधरी ने कहा है कि मुझे मामले की जानकारी नहीं है। साथ ही उन्होंने कहा कि हार्दिक बैचलर हैं, किसी भी लड़की के साथ अगर बैठे हैं तो क्या हुआ। आपको बता दें कि सेक्स सीडी वायरल होने के बाद से एक के बाद एक लगातार तथाकथित सेक्स सीडी का खेल जारी है। लेकिन सवाल इस बात का है कि ठीक चुनाव के वक्त इन वायरल सीडी के आने के पीछे की हकीकत क्या है, जबकि HARDIK PATEL इसको बीजेपी की उनके खिलाफ साजिश बता रहे हैं। Bureau report, National India News.